नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि My Photo Keyboard एप्लीकेशन को कैसे यूज कर सकते हैं। जी हाँ गाइस, आप भी जानना चाहते हैं कि My Photo Keyboard एप्लीकेशन क्या है और इसे कैसे यूज़ कर सकते हैं, तो गाइस आज के इस वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक पूरा देखना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करना है। प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको My Photo Keyboard एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। तो गाइस यहाँ पर मैंने My Photo Keyboard एप्लीकेशन को पहले से ही डाउनलोड करके रखा है। इसके बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप इस एप्लीकेशन के बारे में जानना चाहते हैं तो गाइस यहाँ पर आपको अबाउट this app का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको क्लिक करना है। अबाउट this app के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको My Photo Keyboard एप्लीकेशन के बारे में पूरी डिटेल यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आप इस एप्लीकेशन को कैसे यूज़ कर सकते हैं वो सारी डिटेल यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। इसके बाद गई यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप इस एप्लीकेशन के डाउनलोडिंग देखना चाहते हैं तो गई यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको टेन लाख प्लस डाउनलोडिंग देखने को मिल जाती है। और इस एप्लीकेशन के रिव्यू एंड रेटेड देखना चाहते हैं तो गई यहाँ पर आपको थ्री टी रिव्यू देखने को मिल जाती है, थ्री प्लस रेटेड देखने को मिल जाती है। इसके बाद गई यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको My Photo Keyboard एप्लीकेशन को ओपन करना है। My Photo Keyboard एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद गई यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको कंटिन्यू टू ऐप के ऑप्शन पर क्लिक करना है। कंटिन्यू टू ऐप के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको इनेबल कीबोर्ड का ऑप्शन देखने को मिल जाता है और गई यहाँ पर आपको स्विच टू फोटो कीबोर्ड का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गई यहाँ पर मैं स्विच टू फोटो कीबोर्ड के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। स्विच टू फोटो कीबोर्ड के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको My Photo Keyboard ऑप्शन पर क्लिक करना है। My Photo Keyboard ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो गई यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर My Photo Keyboard application open हो चुकी है और गई यहाँ पर आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। और गई यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको कीबोर्ड थीम देखने को मिल जाते हैं। तो गई यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको अलग अलग कई सारे कीबोर्ड थीम देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आप जिस भी थीम को सेलेक्ट करना चाहते हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, उस थीम को यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। तो गई यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर मैं इस थीम को सेलेक्ट करता हूँ। इस थीम को सेलेक्ट करने के बाद गई यहाँ पर आपको अप्लाई के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अप्लाई के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक करना है। ओके पर क्लिक करने के बाद गई यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको ऊपर के और कीबोर्ड के ऑप्शन पर क्लिक करना है। कीबोर्ड के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर थीम अप्लाई हो चुका है। और गई यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर अपना कीबोर्ड इस तरह से देखने को मिल जाता है। तो गई यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस तरह से आप कीबोर्ड में थीम को अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद गई यहाँ पर आपको बैक आना है।
बैक आने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक एड शो हो रही है, इस एड को यहाँ पर आपको क्लोज करना है। एड को क्लोज करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको कस्टम का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। कस्टम के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको बैकग्राउंड देखने को मिल जाते हैं। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप जिस पे बैकग्राउंड को सेलेक्ट करना चाहते हैं उस बैकग्राउंड को यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको गैलरी का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप गैलरी से फ़ोटो को सेलेक्ट करना चाहते हैं, कीबोर्ड में लगाना चाहते हैं तो गई जहाँ पर आप गैलरी से फ़ोटो को लगा सकते हैं। और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप कीबोर्ड में अपना फ़ोटो लगा सकते हैं। इसके बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको बैक आना है। बैक आने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको अलग अलग कई सारे बैकग्राउंड देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आप जिस भी बैकग्राउंड को कीबोर्ड में लगाना चाहते हैं उस बैकग्राउंड को यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। तो गई जहाँ पर मैं इस बैकग्राउंड को सेलेक्ट करता हूँ, इस बैकग्राउंड को सेलेक्ट करने के बाद गई जहाँ पर आपको अप्लाई के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अप्लाई के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको ऊपर के और कीबोर्ड के ऑप्शन पर क्लिक करना है। कीबोर्ड के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर बैकग्राउंड सेट हो चुका है। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप कीबोर्ड में बैकग्राउंड को चेंज कर सकते हैं। इसके बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एनिमेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। एनिमेशन के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको अलग अलग एनिमेशन देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आप जिस पे एनिमेशन को सेलेक्ट करना चाहते हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, उस एनिमेशन को यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। तो गई जहाँ पर मैं इस एनिमेशन को सेलेक्ट करता हूँ, इस एनिमेशन को अप्लाई करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने अप्लाई कर लिया। और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको कीबोर्ड के ऑप्शन पर क्लिक करना है। कीबोर्ड के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर अपना कीबोर्ड एक शानदार तरीके से देखने को मिल जाता है। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर अपना कीबोर्ड शानदार दिख रहा है। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप एनिमेशन को अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद गई जहाँ पर आपको बैक आना है। बैक आने के बाद गई जहाँ पर आपको की का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। की के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको अलग अलग की देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आप जिस पे की को अप्लाई करना चाहते हैं उस की को यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। तो गई जहाँ पर मैं इस की को सेलेक्ट करता हूँ, इस की को सेलेक्ट करने के बाद गई जहाँ पर आपको अप्लाई के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अप्लाई के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको कीबोर्ड के ऑप्शन पर क्लिक करना है। कीबोर्ड के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर कीबोर्ड की की चेंज हो चुकी है। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप कीबोर्ड की की को चेंज कर सकते हैं। इसके बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको बैक आना है और गई जहाँ पर आपको फॉन्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। फॉन्ट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ से आप फॉन्ट को अप्लाई करना चाहते हैं उस फॉन्ट को यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप इजी तरीके से फ़ोटो कीबोर्ड एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप इजी तरीके से आप फ़ोटो कीबोर्ड एप्लीकेशन को अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइस कैसा लगा ये वीडियो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी।